हमारे देश का तिरंगा झंडा हमारी पहचान है। यह दिखाता है कि भारत एक आज़ाद और लोकतांत्रिक देश है। जब भी हम लाल किले पर या क्रिकेट स्टेडियम में तिरंगा लहराते हुए देखते हैं तो हमारा सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। चाहे हम कहीं भी हों, तिरंगे के रंग हमें एकजुट करते हैं। यह भारत की ताकत का प्रतीक है जो हम सब के गर्व और भारतीयता को दर्शाता है। इस स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त पर आइए जानते हैं हमारे राष्ट्रीय ध्वज के बारे में कुछ रोचक बातें। भारतीय ध्वज में तीन रंग हैं जो तीन लाइन में व्यवस्थित हैं। इन पट्टियों को बैंड कहा जाता है। ऊपर की केसरिया पट्टी भारत की ताकत और साहस का प्रतीक है। बीच की सफेद पट्टी शांति और सच्चाई का प्रतीक है। नीचे की गहरी हरी पट्टी उपजाऊ भूमि से हमारे संबंध को दर्शाती है, जो विकास और समृद्धि का प्रतीक है। सफेद पट्टी के बीच में अशोक चक्र है, जिसका अर्थ है धर्म का पहिया। इसमें चौबीस तीलियां हैं। साथ ही यह देश की गतिशीलता और विकास के चक्र का भी प्रतीक है। हमारा वर्तमान ध्वज पिंगली वेंकैया के उन्नीस सौ इक्कीस में बनाए डिजाइन पर आधारित है। पिंगली खुद एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे। वे एक व्याख्याता, लेखक, भूविज्ञानी, शिक्षाविद, कृषक और बहुभाषी भी थे। भारत ने राष्ट्रीय ध्वज के कई रूप देखे हैं। पहला राष्ट्रीय ध्वज उन्नीस सौ छह में बनाया गया था। स्वतंत्रता आंदोलनों, चर्चाओं और विचार विमर्शों के सफर से गुजरते हुए हमारा तिरंगा धीरे धीरे आज के रूप में आया है। उन्नीस सौ छह पहला राष्ट्रीय ध्वज कलकत्ता के पारसी बगान चौक पर फहराया गया था। यह स्वदेशी आंदोलन का प्रतीक था, जो ब्रिटिश सामानों का बहिष्कार करने का आह्वान करता था। उन्नीस सौ सात राष्ट्रीय ध्वज पहले जैसा ही रहा, लेकिन उसमें थोड़े बदलाव किए गए। मैडम भीकाजी कामा ने जर्मनी के स्टटगार्ट में अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी कांग्रेस में दूसरा राष्ट्रीय ध्वज फहराया। उन्नीस सौ सत्रह होम रूल आंदोलन के दौरान एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने एक अलग ध्वज फहराया। यह नौ क्षैतिज रंगीन पट्टियों से बना था, पांच लाल और चार हरी पट्टियां। उन्नीस सौ इक्कीस बेजवाड़ा, जो अब विजयवाड़ा है, में कांग्रेस के एक अधिवेशन में पिंगली वेंकैया ने महात्मा गांधी को अपने ध्वज का डिजाइन दिखाया। इसमें सफेद, हरे और लाल क्षैतिज रंग की पट्टियां थीं, जो भारत में हिंदुओं और अल्पसंख्यक समूहों जैसे मुसलमान और सिखों जैसे समुदायों का प्रतिनिधित्व करती थीं। उन्नीस सौ इकतीस पिंगली वेंकैया द्वारा बनाए गए इसी ध्वज में थोड़े बदलाव किए गए। अब यह वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज के समान दिख रहा था। धर्म चक्र के स्थान पर पिंगली के दूसरे ध्वज के केंद्र में एक चरखा था। उन्नीस सौ सैंतालीस भारत की स्वतंत्रता के बाद राष्ट्रीय ध्वज का चयन करने के लिए राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था। उन्होंने कांग्रेस समिति के मौजूदा ध्वज को अपनाया और चरखा को धर्म चक्र से बदल दिया, जो कानून, न्याय और धार्मिकता का प्रतीक था।